Let's do question number 8th of exercise 4B that is integers, question number 8th is write the producer of each one of the following, producer क्या होता था कि हमें छोटा नमबर, पहले वाला नमबर बताना होता था, right, तो first part है 120, हमारा first part है 120, अब हम भी पता है positive number के case में producer 120 में से minus 1 करके निकलता था, तो 120 में से minus 1 किया, तो 119 आया, तो 119 हमारा producer हो गया, let's do next part, next part is 79, 79 का producer क्या होगा, ये भी positive number है, तो minus 1 कर देंगे, तो हमारा 78 आ गया, तो ये हमारा producer आ गया, right, third part देखिए, third part है हमारा minus 8, minus 8, अब हमारा छोटा part क्या होगा, हमें minus 1 करना होता है, तो देखिए, minus 8 में minus 1 करेंगे, तो कितना है, दोनों minus के हैं, तो minus ही लग जाएगा, और आपस में add हो जाएगे, जो आपने अगर में लास्ट वीडियो देखिए हो, तो मैंने आपको बताया था, दोनों जब साइन सेम होते हैं, तो as it is minus वही साइन लग जाता है, और आपस में add हो जाते हैं, तो हमारा producer हो गया, minus 9, let's do fourth part, fourth part is minus 141, minus 141 के case में देखिए, इसी तरीके से minus 141 है, हमें minus 1 करना है, तो minus sign है, तो minus sign as it is लगया, और आपस में add हो गया, तो यह आगया 142, तो minus का 142 producer होगा, minus के case में याद रखेगा, minus sign लगेगा, और 8 से बड़ा number, next number हमारा producer होगा, let's do fifth part, fifth part is minus 300, minus 300, तो अब देखिए, minus का 300 है, और minus का 1 करना है, तो that is minus as it is लखा और 301 होगया, तो minus 301 is the answer, let's do question number ninth of exercise 4b, that is integers, question number ninth is simplify, हमें simplify करना है, मतलब हमें value निकालने हैं, इसको plus या minus करके, तो first part है minus 7 plus minus 9 plus 12 plus minus 16, यही था, तो चलिए कैसे करेंगे, अब देखिए, यहाँ पर कुछ नहीं है, तो plus minus minus 7 होगया, अब इसी तरीके से plus minus minus 9 होगया, यह rule मैंने introduction में भी पताया हुआ है, तो please आप जरूर पढ़िएगा, कि हम multiply में opposite sign होते हैं, तो क्या लिखते हैं, और same sign होते हैं, तो क्या लिखते हैं, अब देखिए, plus 12 as it is, now plus minus minus 16, तो अब जितने भी same sign के, minus sign सब तीन चीज़ों में, minus का 7 है, minus का 9 है, minus का 16 है, तो हम क्या करेंगे, इनको आपस में कैसे add करेंगे, देखिए, मैंने आपको बताया था, same sign के as it is minus लग जाएगा, तो और आपस में add लेंगे, तो 6 plus 7 is, 6 plus 7 is 13, 13 plus 9 is 22, 2, 2 क्या रही, 3 आगया, तो यह आगया, minus का 32, अब हमने कौन-कौन सी digits ले ली थी, 7 ले लिया था, 9 ले लिया था, 16 ले लिया था, 12 बचा था, तो 12 नीचे लिख देंगे, plus का 12, अब हम कैसे करते थे, opposite sign है, देखिए, minus का 32 है, plus का 12 है, हमेशा बड़ी number, बड़ा number कह रही हूँ, plus minus का sign नहीं कह रही हूँ, ध्यान दीजेगा, हमेशा बड़ा number उपर लिखेगा, छोटा number नीचे लिखेगा, opposite sign के case में, अब क्या होगा, opposite sign जो होता है, उसमें बड़ा number जो होता है, उसका जो sign होता है, वो as it is लग जाता है, और आपस में value, वो subtract हो जाती है, तो बड़ा number का sign है, minus, minus लग जाती है, अब आपस में subtract हो जाएंगे, 2 में से 2 गया, 0, 3 में से 1 गया, 2, तो answer कितना आगया, minus 20 is the answer, let's do second part now, second part is, 37 plus minus 23, 37 plus minus 23, plus minus 65, plus minus 65, plus 9 and plus minus 12, तो अब इसको कैसे solve करेंगे, देखिए, plus ही है, तो 37 as it is आ जाएगा, तो हमने 37 as it is लिख लिया, अब now, plus minus minus का 23, now, plus minus minus का 65, plus का 9 as it is, अब इसी तरीके से plus minus minus का 12, या गया, अब minus का sign किस के साथ है, और plus का sign किस किस के साथ है, देखिए, यहाँ कोई sign नहीं है, तो plus है, यह 9 plus है, और 23, 65 and 12 के साथ minus है, तो minus sign वाले as it is add कर लिएते हैं, like minus 23, minus 65 and minus 12, आपस में add कर लिए, तो यह कितना है, minus ही लग जाएगा, और add कर लिएगे, तो add कितना हो गया, 5 plus 3 is 8, 9, 10, carry 1, यह कितना हो गया, 2 plus 1 is 3, 3 plus 6 is 9 and plus 1 is 10, तो यह आगया, minus का 100, अब plus की values एक साथ add कर लिजे, 37 and 9, जिनके आगे plus लग रहा था, तो 9 plus 7 is 16, carry 1 and 4, 46, अब यह दोनों opposite sign का हो गया, तो minus का 100, plus का 46, 46, तो sign बड़ा वला कौन सा लगेगा, 100 का कौन सा sign है, minus, हमेशा याद रखिए, बड़ी digit का sign लगेगा, आप देखिए, यहाँ पर बड़ी digit क्या थी, minus 65, तीनों minus के थे, तो minus लगा दिया, यहाँ पर भी बड़ी digit plus की थी, तो plus लगा दिया, यहाँ पर भी बड़ी digit minus की थी, तो minus ही लगेगा, अब आपस में subtract हो जाएंगे, 10 में से 6 गया 4, 9 में से 4 गया is 5, तो minus 54 is the answer, let's do third part now, third part is minus 145 plus 79, 3rd part is minus 145 plus 79, minus 265 plus minus 265 plus minus 41, plus minus 265 plus minus 41, and plus 2, plus 2, अब देखिए, यहाँ minus का है, यहाँ plus है, plus minus minus 145 plus 79, as it is, again plus minus minus 265, again देखिए, plus minus minus 41, and plus 2, तो यह कितना आगया, देखिए, minus की values कौन कौन सी ही, यह है, minus 265 and minus 41 है, तो आपस में add कलने हैं, तो यहाँ आगया, minus 145 minus 265 minus 41, अब देखिए, बड़े वाले का number का minus है, तीनो minus के case में भी बड़ा वाला ही याद रखिए, जिससे कि आप problem में ना आएं, कि क्यों सा sign रखना है, हमेशा बड़े वाले का number का लिखना है, अब तीनो minus के हैं, तो minus का sign लगा दिया, और आपस में add कर दिया, तो 5 plus 5 is 10, 10 plus 1 is 11, carry 1, 4 plus 1 is 5, 5 plus 6 is 11, 11 plus 4 is 15, carry 1, 2 plus 1 is 3 and 4, तो यह आया, minus का 451, अब प्लस का क्या था, देखिए, 79 और 2 ही है, तो 81 हो गया, 79 plus 2 is 81, 81, तो अब एक minus का हो गया, एक plus का हो गया, तो minus का 451 और प्लस का 81, तो देखिए, बड़े वाले का sign minus है, बड़े वाली value का, अब आपस में subtract हो जाएंगे, तो 1 में से 1 गया है, 0, 5 में से 8 नहीं जा सकता, तो हमने एक carry ले लिया, तो यह हो गया 15, 15 में से 8 गया है, 7 and 3 is the answer, minus 3, 70 is the answer, let's do fourth part, fourth part is 1056 plus minus 1056 plus minus 798 plus minus 38 plus 44 plus minus 1, अब brackets open कर लेंगे, तो देखिए, यह as it is आजाएगा, क्योंकि प्लस ही है, यहाँ plus minus minus हो जाएगा, यहाँ पे भी plus minus minus हो जाएगा, और यहाँ पे भी plus minus minus हो जाएगा, देखिए, plus की values यह वाली और 44, आपस में add कर देंगे, तो 1056 and 44, दोनों plus के हैं, तो plus का ही sign आएगा, आपस में add कर दीजे, 6 plus 4 is 10, carry 1, 5 plus 1 is 6, 6 plus 4 is 10, again carry 1, 0 plus 1 is 1 and 1, तो यहाँ गया 1100, अब minus की digit वाले सारे add कर लेते हैं, minus का 798 and minus का 38 and minus का 1, तो देखिए, सब का sign minus है, पड़े वाले का भी sign minus है, तो minus लगा दिया, अब add कर लेते हैं, 8 plus 8 is 16, plus 1 is 17, carry 1, 9 plus 1 is 10, 10 plus 3 is 13, carry 1, 7 plus 1 is 8, तो यहाँ गया minus का 837, तो अब हमें clearly पता चल रहा है, कि हमें minus करना है, तो 1100 में से 837 minus हो गया, तो 0 में से 7 नहीं जा सकता, carry ले लिया, तो यहाँ गया 0, 9 and 10, 10 में से 7 गे is 3, 9 में से 3 गे is 6, अब यह carry ले लिया 0 से, 0 ने, तो 10 में से 8 गे is 2, तो प्लस का ही sign लगेगा, क्योंकि बड़ी digit प्लस की है, तो 263 is the answer.